कांधी विले के गोकुल लगर इलाके के जुनजार कॉलेनी में बहु को घर से निकालने के लिए पती ने असमाजिक महिलाओ के साथ मिलकर महिला को घर से निकालने के लिए बे नाकामियाब कोशिश की असमाजिक महिला उनने पुलीस का नाम लेकर घर कबजा करने की कोशिच की महिला ने fact today news से जब बात की तब महिला ने बता की कुछ नकाप post महिला और उनके ससूर मिलकर महिला को जबरन घर से निकालने की कोशिच की जब आसपास के लोग उखटा हुए तब ससूर और उनके साथ आई हुए असमाजिक महिला वहां से भाग पड़े इस मामले में कुराप पुलीस टेशन ने अभी तक कोई भी एफ़ाइट दर्ज नहीं की है महिला का रोप यह है कि उनके पती और पुलीस कर्मी मिले हुए है उनको घर से निकालने के लिए आईए नदर डालते हैं आज ये खास रिपोर्ट पर क्या है उसके बाद टुन maggies अआए पुलीश लोग 108 लोग नहीं वहाए थी मोस्तौ पुलीस लोगdar वाडगो साशोड मेरे पूल रहा है कि तुम आजाओ इदर पुलिचों की में फिर नहीं में गई हूं मतलब अभी अब मेरे घर में ताला मार देंगे क्योंकि वह गरी बैटा है पिंटू चार पाच गंटे से पुलिस लोगो पैसा देखे भेजा था इसले मेरे को उदर बुलवा रहा है उदर में जाएगी तो इदर ताला मार देगा लुवा कि आपके घर में कुछ लोग जिसमें आपके ससूर थे आपने बताया जिस तरह किसे और कुछ महिला थी जो अपने आपको प्लीस बता रहे थे घूंस्टेबल हावलदार बता रहे तो क्या हुआ कि लोग आई ते ऊपर तो दो आदमी नहीं और आप से निकल तेरा कुछ नहीं आपको नहीं है तेरा बाप मेरे घर से निकल मेरा है मैं मारा होती है और आपके तरिके साzd ale डी तो भी तहारे लगी मेरा बहुत हुआ हुआ हम लोग आदा है भूह रहा हुआ हम लोका अदरत में बहुत हुआ था एक पता चल गया था कि मेरे पास उसका गंदा वीडियो इसके मेरे आदमी के मूबाइल में था तो मैंने वीडियो देखी तो इसको पूछी पता है तो जब से जदा मारने पीटने लगा तो मेरे ऐसके मेरे लेकिया तो मेरे परेशान. कई बार मार पीठ हुआ इनको समझावता करा के चाल वाले ने भेजा समने बोला भाई तुम्हारा परिवार है जो है वैसे रहो इस लोगों को हम लोगों ने समझाया बाद में यह यहां रोने लगी बोली कि हमारे को जान का खत्रा है यह नए गाम हमें जान से मार डालेंगे जहर ले जाके रखे हैं जब ऐसा ऐसा मेटा राया यह 20 साल से अवरत यहां रह रही है और सभी जानते कि आवरत गलत नहीं है इसलिए चाल वाले सब इसके सपोर्ट में आगे कि भाई ठीक है अभी 50 साल की उमर में कहां जाएगी इसका एक 17 साल का लड़का है एक 14 साल का ल तो बोल रहा हूँ मैं सब देता हूँ फिर नए गाउं चल नए गाउं सब नए जान बचा के भाग के आई है तो इसका काने का मतलब है हमको यही रहने का दे दे तेरा दिल करे तो वा तू कितनी भी आउरत राक हमको खाना कपड़ा रोटी मकान दे इसकी यह मांग है और इसके लिए वह बोल रहे हैं कि हम कुछ नहीं देंगे उनके पिताजी बोल रहे हैं कुछ नहीं देंगे और उल्टा 57 अउरत बाहर से ले आ के जो कि इसको हंका दिये पुलिस वाली है वह सारी आउरते मुपान के इन दोनों को मारने घुस गई साथ में उनके ससुर भी इस को management करके बैठा हुआ है कि यहां से चौकी में जाएंगी तिदे रूम कब जा कर लेंगे अभी आप बताओ किसी की भी मा बहन हो 40 साल कुमर में 3-3 बच्चे लेके कहां जाएगी अरे हम कहते हैं किसका हिस्सा दे दो यह कमा खा लेगी इसको रहने का एक रूम दे दो तुमारे पास चार रूम इधर है फ्लेट है कहीं तो इसको रहने के दो साधी ब्या किये हो हाग चाल वाले पूरे इसके सपोर्ट में पूरी जुंज़ार चाल इसके साथ खड़ी हुई है इसके साथ अन्या नहीं होगा लोग जहां कहोगे वहां चलके और चारा उरत राख लें उससे मतलब नहीं इसको खाना कपड़ा चाहिए इसको खाना कपड़ा चाहिए इसको रहने के यहां दे दे इसको जान का खत्रा है नहीं गाओं में इसलिए इसको यहीं रहने दें चाल वाले की यहीं कहना ही है बस चाल वाले क्या है कि इसको यहा प्लिस से मदद मांग रही हूं कि मतलब मेरे को रूम में रहा है नहीं कर रही है यह आउरत है पढ़ी लिखी है नहीं इसको डाट देते थे पहले पुलिस पर आती थी तिसको धमका के जाती थी इसकी कहीं कोई सुनवाई नहीं यह शरीफ होने के नाते पूरे चाल वाले इस इसके बच्चों को गाउं में रख दिये हैं इसका कंड़ेक्ट नहीं होने दे रहे हैं अपर तीन दिन अभी घर खाना खाए यहां घूम रही थी कि यहां बहुत बूरे हाल से बीड़े को भी रखा है क्योंकि मेरा एक दई बात हुआ था बच्चे से मेरे छोटे वाले लड़के से तो मेरा लड़का बोला है मम्मी आजा है किसी को भी भेज आदी रात को अगर तो भीज़ेगी तो हम लोग भी ना कपड़े के आ जाएं तुकि दूरी अधेल के वह लोग को पहुत प्रशक को पानी नहीं अच्छा लग रहे है पानी नहीं मिल रहा है बोल रहें कि किसी को भी तो भर उजयारा को यहां को भी भजना दिन में निए हम लोग घर से बाहर निकलते हैं भी है से इतना बच्चे लोग परेसान है एतना इंदर करके रखे हैं यह लोग पहले जब साथ में रहते हैं तब हम लोगको मतल neuralieg औन नहीं पर नहीं करने देता था किसी से बात करना देता स्टने बातने गी शुड़ नहीं करने खकेम तो में प्लीस को प्लीस कर triangular देती är पूलिस ने फॉन ने उठाया दूबरा दूबरा किसीका फ़न आया तो पता चल रहा है पुलिस मेरे गाओं का लड़का था यह था मेरा आदमी था तो यह लोग फिर बैटे थे, फिर मेरे r Smells like that, जा लूगहाلة, दो चली जाती थे तो यह लोग को लागा कि यह चली Jaskis, जाएगी तो जो मेरे का सामान देखा तो इसको मालूमब पड़ा की नहीं जाएगी. फिर मेरे को उत्र उपप से ढटल ढटल कर निकार कर या मार ढडंगी निकार रहा था नहीं निकली जबाज्स की सँ हूं तो फिर बोलत सबंगी ऐढके लेगा मेरा बाप आएगा, निकालेगा तो हियो तो फिर मेरा शासूर आ यहा मेरा चला शासूर, मैं आपनिया भर लेख हो आप शासूर में मंद देक्वा एंची को सब्सक्टा। तो में कब नहीं सब्सक्राइब को देखी हूँ तो प्लीस से क्या मांगना चाहिए अब मुझे रहने को देख लिए ना आप कितना चोटा सा रूम में उसमें कहां पानी भी नहीं रहता है उपर पानी भी नहीं आता है अज जब से मैं आई थी तो पुरा चौल में खाना कुछ नहीं देख थे दुकानवाले जब हम लोग सब आपर स्चोर सुने और हम लोग आए जब यमा वाज करने लगे तो लोग भाग गये तो नो बहुत भाग गए और फोन में पर पता निगा बाते करते हम को देख दो भाग गये हूं को निकल निकलनी के लह तो पता नही कुछ मुह पे कपड़े वगरा बाने तब हम लोग भी नहीं देखे कभी कहां साय थे कौन से रहे साय थे कुछ आइडिया ही नहीं लेकिन भावी को हेल्प करना चाहिए जहां तक कि मैं जानती हूँ उसको हेल्प की बहुत ज़रूरत है पिलालों अकेली है देखो कोई कोई लव मेरेज या कोट मेरेज निए वो नी प्रॉपरली शादी करके आई यह दस बीस पच्छे साल हो गया उसको शादी कर बच्चे भी बड़े उसको तो सब लोगों को हेल्प करना चाहिए मेरे हिसाब से तो उनको पती के बार में क्या जानते है अब सब तो यही बोल रहे कि उनका फैर यह है वो उनको नहीं रख रहे बट कुछ भी हो सब अच्छे से क्लियर करके एटलिस भावी को उनका हग मिलना चाहिए कुछ हो या नहों वो तो पता नहीं बट उसको उसको हग तो जरूर मिलना चाहिए